Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Allahabad High Court की न्यू Recruitment नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। साथ में फ्रेंड्स कौन-कौन इसमें आवेदन कर पाएगा, क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस रहेगी, कब से आपको आवेदन करना है और कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन या वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। बम्पर वैकेंसीज हैं Allahabad High Court में 3306 पोस्ट के लिए आपकी नोटिफिकेशन यहां पर जारी की गई है, जिसके लिए आप यहां पर ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी मैंने जॉबरास्ता डॉट कॉम पर आपको पहले से ही अवेलेबल कराई हुई है, आप वहां पर जाकर भी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करेंगे यहां पर इसके ऑफिशियल नोटिस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आपको high court of judicial at Allahabad उच्च न्यायालय इलाहाबाद की जो नोटिफिकेशन है, जो कि Uttar Pradesh civil court staff केंद्रीकृत भर्ती 2024-25 है, इसमें आपसे कहा गया है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट किए गए हैं एलिजिबल कैंडिडेट से, जो कि friends various category cadre post के लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है इसके लिए आपको लिंक यहाँ पर दिया गया है अप्लाई करने का भी। अब यहाँ पर आपसे कहा गया है देखिए जो उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन पत्र भरना चाहते हैं वो ऑनलाइन आवेदन पत्र यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अगर आप एक से अधिक पदों के लिए भी आवेदन करना चाहते हैं तो आप एक से अधिक आवेदन भी कर सकते हैं, पर यहाँ पर ध्यान रखिएगा प्रत्येक पद के अनुसार आपको अलग-अलग आवेदन यहाँ पर करना होगा और परीक्षा शुल्क का भुगतान आपको यहाँ पर करना होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मल्टीपल टाइम आपको फीस यहाँ पर पे करनी होगी और इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई का लिंक यहाँ पर दिया गया है, पर अभी ये लिंक एक्टिवेट नहीं है क्योंकि जैसे ही इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होगा उसके बाद ही आपका ये लिंक एक्टिवेट होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल नोटिस है, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपके Uttar Pradesh civil court staff centralise recruitment 2024-25 है। इसमें आपको जो वैकेंसीज है वो सबसे पहले बात करते हैं। देखिए जो एडवर्टाइजमेंट है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में स्टेनोग्राफर के लिए, या आपकी ग्रुप सी कैडर पोस्ट है स्टेनोग्राफर ग्रेड 3। अब इसमें दो तरह की वैकेंसीज है, पहला है हिंदी स्टेनोग्राफर जिसमें आपकी 517 वैकेंसी है और इंग्लिश स्टेनोग्राफर की 66 वैकेंसी है। तो टोटल यहाँ पर 583 वैकेंसीज आपकी रहती हैं। क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री आपके पास होनी चाहिए, साथ में आपके पास या तो डिप्लोमा हो या सर्टिफिकेट होना चाहिए स्टेनोग्राफी का, और साथ में आपके पास सीसीसी सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है, और आपके पास 25 या 30 वर्ड पर मिनट, 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में या फिर से 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में जो टाइपराइटिंग है कंप्यूटर पर आपकी यहाँ पर होनी चाहिए।
इसके बाद फ्रेंड्स एज लिमिट 18 से 40 साल ही रहेगी, सभी पोस्ट के लिए यही है। एक सात दो हज़ार चौबीस को ये काउंट होगा। बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये सैलरी है, जिसमें ग्रेड पे आपका अट्ठाईस सौ रुपये यहाँ पर रहता है। इसके बाद friends district court category C जो आपकी वैकेंसी है क्लरिकल कैडर के लिए, इसमें देखिए आपके ग्रुप सी में जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है और आपके पेड अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है। टोटल यहाँ पर एक हज़ार चौवन वैकेंसी है, जिसमें देखिए जूनियर असिस्टेंट की आपकी 932 वैकेंसी है और पेड अप्रेंटिसशिप की आपकी 122 वैकेंसी है। 18 से 40 साल आपका एज क्राइटेरिया है, एक सात दो हज़ार चौबीस को ये काउंट होगा। बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये और ग्रेड पे दो हज़ार का है आपके जूनियर असिस्टेंट के लिए और उन्नीस सौ रुपये का ग्रेड पे जो है पे है आपका पेड अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए। यहाँ पर देखिए आपका इंटरमीडिएट पास आउट होना जरूरी है विद सीसीसी सर्टिफिकेट, और इसमें भी आपकी स्पीड ऑफ 25 वर्ड पर मिनट हिंदी में और 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपराइटिंग आपकी कंप्यूटर पर होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए ड्राइवर कैटेगरी ग्रुप सी की जो वैकेंसी है ग्रेड फोर, इसमें आपके हाई स्कूल पास आउट होना ज़रूरी है और इसमें आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए फोर व्हीलर को ड्राइव करने का। और फ्रेंड्स यहाँ पर कहा गया है तीन साल का कम से कम आपका जो है ड्राइविंग लाइसेंस पुराना होना चाहिए, मतलब जो पीरियड है आपके ड्राइविंग लाइसेंस को ड्राइव करने का फोर व्हीलर वो कम से कम तीन साल का आपका होना चाहिए। तीस वैकेंसीज है, अट्ठारह से चालीस साल एज क्राइटेरिया है, बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये आपकी सैलरी है और उन्नीस सौ रुपये ग्रेड पे आपका यहाँ पर रखा गया है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आती है अब आपकी ग्रुप डी की वैकेंसी। ग्रुप डी की वैकेंसीज में देखिए सबसे पहले है tube well operator cum electrician. इसमें देखिए जूनियर हाई स्कूल आपसे मांगा गया है, उस एक साल का सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड रहेगा जो कि फ्रेंड्स आपका आईटीआई या उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। प्रोसेस सर्वर की जो वैकेंसी है इसमें हाई स्कूल रिक्वायर्ड किया गया है। ऑर्डिनरी पियोन, ऑफिस पियोन या फरास के लिए जूनियर हाई स्कूल, चौकीदार, वाटरमैन, स्वीपर, माली, कूली, बिस्टी, लिफ्टमैन के लिए भी जूनियर हाई स्कूल और स्वीपर कम फरास के लिए क्लास सिक्स पास होना आपका ज़रूरी है। टोटल सोलह सौ उनतालीस वैकेंसीज है ग्रुप डी की। 18 से 40 साल आपका एज क्राइटेरिया है, एक सात दो हज़ार चौबीस को ये काउंट होगा। बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये आपकी सैलरी है, ग्रेड पे अट्ठारह सौ रुपये है। और पोस्ट नंबर जो आपकी फिफ्थ है जो कि स्वीपर है, इसमें आपको छः हज़ार रुपये ही फिक्स सैलरी यहाँ पर मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है इसकी सिक्स क्लास ही रखी गई है। तो ये नोटिफिकेशन है आपका ग्रुप सी पोस्ट के लिए, ग्रुप आपके डी पोस्ट के लिए, और इनकी क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, सैलरी आपको दी गई है। अब इनके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन अप्लाई होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं चार अक्टूबर से चौबीस अक्टूबर तक। अब चार अक्टूबर को जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होगा, फॉर्म अप्लाई का वीडियो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं फीस की। तो देखिए यहाँ पर कहा गया है post mention at serial number one. तो यहाँ पर सीरियल नंबर वन देखिए आपको कौन सा है, ये वाला जो स्टेनोग्राफर पोस्ट है। इसके लिए फ्रेंड्स आपका देखिए जनरल ओबीसी कैटेगरी को साढ़े नौ सौ रुपये फीस आपको देनी है और इसके अलावा फ्रेंड्स बाकी अदर कैंडिडेट को साढ़े आठ सौ रुपये फीस आपको देनी है और S C S T candidate को साढ़े सात सौ रुपये देनी है। मतलब जनरल ओबीसी साढ़े नौ सौ रुपये, ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट को यहाँ पर साढ़े आठ सौ रुपये और बाकी S C S T candidate को साढ़े सात सौ रुपये। पोस्ट नंबर दो और तीन, अब पोस्ट नंबर दो और तीन कौन सा है, तो पोस्ट नंबर दो है आपका क्लरिकल कैडर और तीन है आपका ड्राइवर के लिए। इसके लिए जो फ्रेंड्स फीस है वो साढ़े आठ सौ रुपये है जनरल ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए फीस है आपकी साढ़े सात सौ रुपये और बाकी S C S T candidate के लिए है साढ़े छः सौ रुपये। इसके बाद फ्रेंड्स पोस्ट नंबर जो चार है आपकी, जो कि है आपकी देखिए ग्रुप डी की वैकेंसी। ग्रुप डी की वैकेंसी में जनरल ओबीसी के लिए पे करने हैं आपको आठ सौ रुपये, जनरल ओबीसी सात सौ रुपये ईडब्ल्यूएस के लिए और छः सौ रुपये है आपके एस सी एस टी के लिए। तो ये फीस आपको यहाँ पर ऑनलाइन मोड में पे करनी है। अब यहाँ पर कहा गया है देखिए जो एग्जाम है आपका ऑफलाइन रिटर्न एग्जामिनेशन जो कि ओ एम आर शीट पर हो सकता है। पोस्ट वाइज आपका ये डिफरेंट डेट्स पर और शिफ्ट में आपका वेरियस डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश आपका यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा और फॉलोड बाय हिंदी व इंग्लिश कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट या हिंदी या इंग्लिश स्टेनोग्राफी टेस्ट या टेक्निकल ड्राइविंग टेस्ट जो भी एप्लीकेबल होगा वो आपका लिया जाएगा। तो ऑफलाइन एग्जाम होगा ओ एम आर शीट पर। जो भी रिगार्डिंग डेट है, टाइम है, वेन्यू है, वो आपको ई एडमिट कार्ड पर जारी कर दिया जाएगा। अब जो कंप्लीट डिटेल्स आपकी है ऑनलाइन एप्लीकेशन की, क्वालिफिकेशन की, procedure of exam, general instructions, कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी जानकारी फ्रेंड्स इसकी वेबसाइट पर आपको जल्दी ही अवेलेबल करा दी जाएंगी। जैसे ही जानकारी अवेलेबल होगी वो आपको मैं अपडेट कर दूंगा। बात तब तक के लिए फ्रेंड्स आप इस नोटिफिकेशन को रीड आउट कर सकते हैं। इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में ही आपको ये नोटिफिकेशन दिया गया है, आप दोनों ही लैंग्वेज में इस नोटिफिकेशन को रीड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है, अगर आपको ये पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.